ये हमारा कॉलेज है हमने अभी तक लेला, मजनू, हीर, रांजा, शिरी, वरहाद जैसे प्रेवियो की कहानी सुनी है लेकिन हमारी कहानी थोड़ी सी आलग है दोस्तों, हम हॉलिडेज फुल ओन एंजॉय करेंगे हाँ ठीक है पर अपने टूर प्लान के बारे में तो बताओ पहले हमें कहीं जाना होगा कहाँ पर यार? हम सब मिलकर रोहित के गेस्ट आउस पर जाता है सूपअ ब्यार हमारे आने की खबर उसे फोन करके देनी चाहिए हलो? हे रोहित, मैं शोग बोल रहा हूँ हाँ हम हॉलिडे एंजॉय करने के लिए तुम्हारे गेस्ट आउस पर आते तुम भी वहीं मिलो न मैं वहाँ नहीं आपाऊंगा यार क्यों क्या हुआ? मेरे पापाजी की तब यह ठीक नहीं है तो अब क्या करें? उनका ख्याल रखने के लिए मुझे हैं रहना होगा पर तुम लोग जाओ ना तुमारे गर है यार क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? अराप जो ला कराओ, एंजॉय करो ओके पिटाजी का ख्याल लखना ओके हेई, वह नहीं आ सकता उसके बीना ही एंजॉय करना होगा ओके यह कहाल गई? कब हॉन दिया नाराज हो क्या? प्लीज मान जाओ नाया प्लीज प्लीज हम वहां से जल्दी लौट आएंगे प्लीज वो जगह बहुत ही खूब सूरत है वहां तुम्हें बहुत ही अच्छा लागेगा प्लीज हम एक बार जाकर वापस लौट आएंगे तुम हां कह दोना क्योंकि हमें ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा प्लीज, हां कह दो न देखो, मेरी खुशी में तुम्हारे खुशी है और तुम मेरा दिल नहीं तोड़ोगी हां कह दो न प्लीज, एक बार हां कह दो स्वेटी प्लीज, एक बार ओके येस, I love you स्वेटी यहार बूक के मारे हाल-बे-हाल है यार, बुल्डिंग तो बहुत ही मस्त है प्लीज, और बारे में बार में सोचेंगे पहले खाने के ओफरे में सोचो यार, बहुत भूक लगी है इक्स्क्यूस में आइंक्यू ग्योख, इस बच्वेटीफ। वाओ, प्यूटिफुल अरे भाई, इस घर में किचन कहा है यार बेरी नाइस यार डाइनिंग टेबल, खाली क्यों पड़ा है इंटीरियर पर भी काफी खर्चा किया है वहाँ, सूपब घर तो बहुत अच्छा है अरे मोहन, अपने बुक्स लाए होते तो हम यहाँ पढ़ाई भी कर सकते थे यार अरे यार, हम यहाँ दस दिन मस्ती कर रहें आया है और तो पढ़ाई का नाम लेकर मेरा दिमाग खराब कर रहा है अच्छा, एंज्वाइ कर लिया, मैं डिस्टोब भी करूँगा एक्स्कीज मी मोहन, यह बैक मेरा है बैक जब गाड़ी से यहाँ तक लाया, तब तक तो मेरा ही था मेरा बैक तुम लेकर चल रहे थे अच्छा ठीक है तुम रख लो अच्छा वो रूम तेरा और वो रूम मैं रख लूँगा ओके श्यो ठीक है मेरा बैक कहाँ है वाव I love you I love you too Chandrika दर्लिंग Chandrika दर्लिंग प्लीज मोहन प्लीज मोहन इस समय कौन आगया अरे इस वक्त कौन आगया आप कौन है यह मेरा नाब मलीका है वाव यह तो लेडीज है मुझे डील करनी पड़ेगी कौन है आप क्या चाहिए आपको मुझे यहां के साहब ने आप लोग की सेवा करने के लिए भेजा है अच्छा तो सेवा करना शुरू कर दो हमारी सेवा के लिए फिर तो सेवा होने ही चाहिए बताए क्या खाना बनाओ मेरे लिए एक चिकन तंदूरी चिकन बिर्यानी बठर चिकन फिश फ्राई फ्राइड राइस विस्की सोडा यह सब हमें नहीं चाहिए यह सब का सब मेरा फ्यवरिट है मेरे लिए एक ग्लास दूद काफी है यह तो रहा मेरा मेनू मोहन मैने अपना फूड ओर कर दिया तू भी अपना फूड ओर कर दे अच्छा इसने जो भी बोला ना वो सब बना दो मैं सब खालूँगा ठीके साब साहब नाश्टा रेडी है मल्लीका जी वाटर जी लाई मल्लीका मस्त है मस्त है मल्लीका के नाश्टी की बात कर रहा हूं मल्लीका का नाश्टा बहुत ही अच्छा वाटर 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 देखकर तो खाना बहुत टेस्टी लग रहा है सब खतम कर देंगे तुम भी ना मल्लीका मुझे भूख नहीं है एक गलास दूद लाना मेरे लिए मैंने आपल अच्छी तरह खाना तुम तो कमाल हो मोहन दूद गरम है साहब देखो वो दूद पी रहे सीखो कुछ उससे दूद कब पिनाई यह नहीं जानता और तुम्हें कब क्या बुलना है तुम नहीं जानती तुम दोनों के बीच मैं गरी फज गया हूँ तू तो खिलाडी है सब मालूम है मुझे थैंक यू क्या कर रहे हूँ? देखो अगर तुमने अब कुछ लिकी न तो तुम्हारे नाकुन के साथ सथ उंगली भी काट दूँगी चंदरीका प्लीज पागल मत बनो मैरेश तक यू सर्टिफिकेट रगना चाहिए हा लेकिन मुझे ये सर्टिफिकेट चाहिए वो सेंसर कट में हम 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 समका से जंदेगी कुछ रूला नाका परेश परेश एह, come on अरे, क्या कर रही हो अरे, क्या कर रही हो तुम रंजिता, सीधे से सो जाओ, नहीं तो मैं बहार जा के सो जाओगा जा उस तरफ ए बेवगुफ, रजगुल्ली जैसे लड़की तुम्हारे पास है और तुम्हें नीद आ रही है, उफ छे हुआ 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 गुद बार्णी का शुरू कर दिया क्या है यह सब दिखाओ वर्क पेंडिंग है इसलिए फिनिश कर रहा हुआ ठीक है कर लो हुआ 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 अच्छी में करो डिरे सकता हुआ है रूम बन कर लेता हूं मैं सब जानती हूं समझे जानती हो फिर भी नहीं मानती हो तुम नहीं सुध्रोगे मैं नहाने जा रही हूँ चंदरीका चंदरीका सुनो तो कर गार भार आीज कर रुब जानती हमें थाँति हैंभाण। कि नहीं हो बार आीजित कि छान में फोच्ट बंड रहाम से थींगे कर देरे देता दीड़ाल प्रणी चाति हो ठान Почему तुम दिए स्वलिये घैज़ आनते हो तार्ट dabei खामखा नीन से जाग गया वरना अभी तक सपने में तीन चार बार मज़े ले लिये होते बैड लक बैब लगाई कि ँज अफ्ट क्या बात है मस्त इंजॉई कर रहे इसके लिए भी किस्मत चाहिए क्यों भाई कोई आके खड़ा है फिर भी चिपक रहे हो दर्वाजा तो बन कर लेते तो यहां आ जाएगा मुझे नहीं पता अच्छा मेरे फोन की बैटरी डाउन है तुमारा फोन चाहिए दर मैं जा रहा हूँ लगे रहा हूँ वाव यह तो फ्रेश हो रही है चंदरी का चंदरी का च्छोड़ू लाए क्या करें यह सब शादी के बात मिलेगा मुझे कपड़े पहनने दो पहले तुम यहां से बाहर निकलो चलो निकलो यह नाइन साफी है चंदरी का सराजा नाइन साफी है ऐसा मत करो प्लीज क्या यार पास में ही अच्छा रिजॉट है वहाँ चले क्या सुनो थोड़ा आगे चलेंगे तो हिल व्यू है वहाँ पर एक स्वामी जी का आश्रम भी है वहाँ चलकर उनके दर्शन भी कर लेते हैं अच्छा वहाँ जाते हैं प्रवचन सुनते हैं भगवा पहन के साधू बन जाते हैं मुझे साधू नहीं बनना है तो अब फाइनल हो गया है हम रिजॉर्ट जाएंगे और खुब मज़े करेंगे मस्ती शुरू ये सब बंद करो क्यों? रिजॉर्ट में पब भी तो है वहाँ जाकर डिस्को करेंगे ना तुम लोग शांत रहना मेरे घर से फोन है हेलो हेलो हाँ ममी तुम चिंता मत करो तुम कहां हो? हाँ, मैं यहाँ फेंट्स के साथ कंबाइन स्टेडि कर रहा हूँ तुमारे पापा सीरियस है अच्छोक, बाकी लोग है ना पिता जी का ध्यान रखने के लिए एक्जाम का बहाना बनाकर रुख जाओ ना प्लीज आइडिया तो बहुत अच्छा है नहीं नहीं एक काम करो तुम घर जाओ ठीक है यार रन मैं तुम्हारी तकलीफ समझ सकता हूँ लेकिन मुझे चाना पुड़ेगा तुम्हें यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं होगी मोहन और चंद्रिका है न ठीक है न प्लीज रन्जिता तुम अपना क्या लगना मैं घर जागे आता हूँ आय मोहन वो दोनों तो गये अब हम दोनों क्या करेंगे ने ने कोई और सैंडल लावना एक इस सैंडल से कितनी बार मार होगी तुम चिंता क्यों कर रही हो मोहन और चंद्रिका है न तुम्हारे साथ बस दो ही दिन की तो बात है यार मैं वापस आजाओंगा ठीके ना भाई रानी तुम अपना ख्याल रखना Please understand मैं दो ही दिन में वापस आजाओंगा Please अपना ध्यान रखना ओके भाई डालिंग भाई ऐसे खाली घाली ही चला गया कम से कम एक केस्ट तो देख कर जाता इतना भी दिमाग नहीं अच्छी ऐसे लड़के के साथ जिन्दगी कैसे गुजरेगे हाई क्या होगा मेरा ए मोहन अरे वो वो यहां अकेले क्या कर रहे हो ओ हो सिगरेट पी रहे हो नहीं वैसी कोई बात नहीं है वो कभी-कभी frustration में होता हूँ ना तो पी लेता हूँ और कुछ नी तुमको भी frustration होता है क्या क्यों? मैं इंसान नहीं हूँ क्या मुझे किस बात का frustration है मैं ही जानता हूँ इस चान्दनी रात में तुम्हारा mood क्यों खराब है? उससे क्या होता है अब तो अकेली हूँ ना वैसे सच कहूं तो ऐसी रात में या तो शराब होनी चाहिए या अच्छा सा लाइफ पार्टनर होना चाहिए वरना ये जवानी किस काम की ऐसी जिन्दगी जीने में क्या मज़ा विर्स नाइट नहीं हूआ तो समझो सब नाइट वेस्टी है क्या तुम्हेंने कुछ कहा नहीं मैंने कुछ नहीं कहा मुझे लगा तुमने कुछ कहा ओके मोहन बाई गुट नाइट बाई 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 संभल कर सॉरी सॉरी कोई बात नहीं मुझे तो मजा आया क्या बात है आज मना नहीं कर रही हो इसी तरह मान गई होती तो इतनी राते वेस्ट नहीं जाती क्या बखबख कर रहे हो चुपचप सोजाओ पता नहीं कुछ समझ में नहीं रहे है क्या हो रहा है लगता है पागल हो गया हूं अरे रे सोजाओ मोहन सोजाओ क्या रहा हूज समझथो अरे सोजाओ रहे है かं बखबख कर रे वे看到ी जिह रहा हूज़ क्या रहे है फ़ाओब यहा है बखबख आर Jrी ए कोहैं नहीं वत्या सोजाओ आज सोजाओ कि लूब करेंट दिटे हैं अजर तो टेंगे अजरे यह खरू है है पूर्णीज रंजिता पूर्णीज रंजिता यहाई गुद्मॉर्नीज रंजिता यहाई गुद्मॉर्णीज मैं तुम्हारे लिए नाश्ता निकालो मैं ले लोंगी ठीक है मल्लीका नाश्ता बहुत ही टेस्टी है कुछ लोग जिंदीगी के टेस्ट का मजाने लेते और वेस्ट करते हैं अपनी लाइप को हुआँ किसुआ किसुआ अरे किसुआ यहाई और आए किसुआ किसुआ यहाई ब्लही अंप हम जले अदो जदेगों हम जदुए हम जदुए जदुए हम दुए हम जाम हम जदो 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 चोड़ तो दीवें लिए लिए रंजिता लेड़ जाओ धीरे धीरे क्या हुआ लेड़ जाओ आराम से मोहन के हाथ राब भेज़ देना बहुत दर्ध हो रहा है ठीक है डीट एंड लुण हलो हलो अशोक मैं फिसल गई अशोक मुझे चोट लग गई क्या बहुत दर्द हो रहा है तुम कब आओगे मैं बहुत जल्दी आ जाओंगा ये दर्द सहा नहीं जा रहा है अशोक थोड़ा इंतजार कर लो यहाँ पर पिता जी बहुत सेरिस है हॉस्पिटल में एड्मिट किया है दो दिन में उन्हें चुट्टी मिल जाएगी फिर मैं आ जाओंगा रानी तुम दो दिन बाद आओगे तब तक मैं ऐसी पड़ी रहूं तुम चिंटा मत करो मैं जल्दी आता हूं ठीक है ना भाई ठीक है तुम्हारा दर्द कम हुआ क्या दर्द कम होने का नाम ही नहीं ले रहा मोहन तुम ने कहा था इसलिए बाम लेकर आया हूं तुम भी लगा दो ना मोहन क्या मैं ठीक है कहां दर्द हो रहा है तुम्हें यहां पर मोहन अच्छा आने में इतनी देर क्यों लगाई जल्दी आकर भी करना क्या है झाल झाल तुम यह देखो झाल झाल सोफना को ऑफ चुटाक वाप्वडर करना को अविला क्या है सब्सक्राक्राइब आप दो हम्हम्हम्हम्हम्हम्हम्ह नाइस कोफी कहीं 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 मुझट तो मोहन तुमको क्रिकेट पसंद है मैं तो बहुत अच्छा बैक्समैन हूं यार वो तो तुमको देखकर ही लगता है मैं भी क्रिकेट प्लेयर हूँ मैं बॉलिंग बहुत अच्छे करती हूँ वैसे तुम्हें टी-20 पसंद है या टेस्ट मैच्च टी-20 तो जल्दी खत्म हो जाता है इसलिए मुझे सिर्फ टेस्ट मैच्च खेलना पसंद है अगर मैं बॉलिंग करूँगी न मोहन तो तुम क्लीन बोल्ड हो जाओगे वो तो एक बार खेलोगी तब पता चलेगा वैसे ठैंक्स मोहन कल तुमने जो बाम लगाया न मोहन उसकी विज़े से मैं अभी चल पारी वरना बैड भी नहीं सकती थी तुम्हें बिल्कुल तकलीफ नहीं होगी जरूरत पड़े तो मोहन को बुला लेना वो आ जाएगा तुम्हारी मदद के लिए रात भर पेन बाम लगाकर ठक गए होगे ना जाओ अब जाकर बोडी मसाज करवाओ बहुत मजा आएगा तुम्हें चंदरीका उसे दर्द था इसलिए मैंने बाम लगाया तुम्हामखा भड़क रही हो तुम्हें देखकर ऐसा लग तो नहीं रहा लगता है दोनों ने एक दूसरे की मदद की है ये क्या बखवास कर रही हो यार तुम्हें हम दोनों के बीच चक्कर लग रहा है क्या शायद मुझे क्या पता हो भी सकता है चंदरीका तुम छोटी सी बात का बतंगड बना रही हो तुम्हारी हरकते ही ऐसी है शेह क्या मुहन क्या हुआ बैठो न अब तुम्हें क्या बताओ यार चंदरीका ने तो अभी हद ही कर दी तुम्हें बाम लगा कर मैंने तुम्हारी मदद की तो वो शक कर रही है किस बात के लिए इतना शक कर रही है अरे वही मैंने तुम्हें बाम लगाय था न वो तो मुझे दर्द हो गया था इसलिए लगाय था न हा लेकिन चंदरीका के शक का वाकई कोई इलाज नहीं है लड़की के मन का शक जंगल के आग की तरह होता है बुझना बहुत मुश्किल है अब क्या करूं कुछ समझ में नहीं आ रहा है दर्थ के मारे मेरा मेरा सर फट रहा है इसको कुछ समझाओ कि आम दोनों के बीच कुछ नहीं है अरहा अरे मोहन तुम्हारा बदन क्यों गरम है रुकों में बाम लगा देते हो सरदर्थ के साथ बुखार भी उतर जाएगा आओ अरहा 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 है तुम्हारे जैसे लड़की अगर करीब हो तो सरदर्थ भी स्वर्ख जैसा लगता है मोहन अब दर्थ कैसा है कुछ कम हुआ क्या कम नहीं हुआ है मसाज की जरुवत है प्लीज अब कैसा है बैस हो गया मोहन अब थोड़ा आराम कर लो रंजीता मोहन तुम गलत कर रहे हो शायद तुम ही यह गलत लग रहा है लेकिन मुझे गलत नहीं लग रहा सच कहूं तो मैं यहां इंजॉय करने के लिए आया था लेकिन चंद्री का तो पत्थर दिल है कहती है हाथ नहीं लगाने दूंगी और प्रवचन देती है कि शादी के पहली यह सब पाप है शायद वो प्यार का मतलब भी नहीं जानती है तुम भी तो प्यार चाहती हो ना रंजीता अगर हम दोनों एक दूसरे की इच्छा पूरी कर दे तो तो इसमें गलत क्या है क्या गर्रेयों मोहन समझने की कोशिश करो हमारे बीच यह सब नहीं हो सकता हा रंजीता मैंने गलती की है तुम्हें छोड़कर उसे प्यार करने के गलती की है मैंने हाँ मोहन मुझे भी ऐसा ही फील होता है अभी तक अशोक ना तो मेरा पती बना है ना चंद्रिका तुम्हारी पत्नी है शादी ही नहीं हुई है तो प्रॉब्लम किस बात की तुम्हें अगर मेरा प्यार चाहिए तो चंद्रिका को छोड़ कर आना होगा लेकिन रंजीता किस सोच में बढ़ गए मोहन क्या तुम्हें मेरी जुरूरत नहीं है मुझे चंद्रिका की फिक्र नहीं है लेकिन अशोक का क्या कैसी बात कर रहे हो मोहन वो मुझे साथ लेकर आया और पिर अकेला चोड़ कर चला गया मोहन दरसल मैं तुम्हें पसंद करने लगी हूँ अशोक से पता नहीं क्यों अब मेरा मन हटनी लगा है शायद अशोक से प्यार था ही नहीं सच में रंजीता मुझे भी वही महसूस हो रहा है आज रात में चंद्रिका से बहाना बना कर तुम्हारे कमरे में आ जाओंगा फिर हम इस दुनिया से दूर चले जाएंगे जहां सिर्फ मैं और तुम होंगे हमारे प्यार के बीच कोई नहीं आ पाएगा येस अरे तुम कह जा रहे हो इस वक्त कहां जा रहे हो मेरी मर्जी मैं कहीं भी जाओ मोहन मोहन आज हम दिल खोल कर त्यार करेंगे मैं तुम्हारे इंतजार करी ती महन झाल कर दो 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 दो कि पार दो कि अपता है झाल झाल हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है भी मैं यह दीमा मौहन, चंदरिका पर नहीं कि अगा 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 इस तो परेशान करती है और यहां तो मुसका नाम लेकर परेशान कर रही हो मुसके विए हो आ परेशान कर रहा यहां परेशान कर विए सबसक्व मुसक्रा अगा अगा बीम्दैख इस ज्डान कर अगा शर्दी अगार अगान कर दा स्ट्रिका शर्दी। चंद्रिका छोड़ो उसे, चंद्रिका छोड़ो उसे, चंद्रिका देखो, चंद्रिका प्लीज, चंद्रिका छोड़ो प्लीज, चंद्रिका प्लीज, चंद्रिका प्लीज, चंद्रिका प्लीज, चंद्रिका प्लीज, चंद्रिका प्लीज, चंद्रिका प्लीज, चंद्रि झाल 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 मोहन एक कब काफी लाना प्लीज बहुत सरदर्द हो रहा है प्लीज यार ठीके मैं आभी लियाता हूं ठीके प्लीज यार ठीके मैं आभी लाना प्लीज यार ठीके मैं आभी लिए हाल से प्लीज यार ठीके मैं आभी लिए आहला हलो, हलो, बोलो मोहन, रंजीता, कल रात से चंदरी का अनाप शनाप बकरी है, पागलों जैसी हरकते कर रही है, ऐसी बात है, तो तुम उससे फॉरें डॉक्टर के पास ले जाओ, मैं छूटा सा काम पूरा करके आते हूं, ठीक है, ठीक है, लेकिन तुम तुम जल्दी आ जान है, लड़की का मामला है, लड़की का मामला है, डॉक्टर, मुझे मालूम था ही प्रोब्लम होगी, मेडिसिन लिया तो पचास अजार, ऑपरेशन के तो एक लाख, ने नी, बात वहां तक नहीं पहुंची है, डॉक्टर, आरे तो भाग रही उस करते ना, प्रोब्लम है, डॉक्टर, इस बीमारी को साइंस में, रोमांटिक, सेक्स्वल, इंट्रेक्शन, डिजास्टर सिम्टम कहते हैं, ये सब तो आप ही जाने, लिकिन ये जो भी बीमारी है, इसका इलाज बताईए, डॉक्टर, आहा, उपाय है, तुम धीरे जरको बताता हूँ, क्या इला मलिका, अरे, आप यहां कैसे, मुझे बुला लेती, मलिका, सच-सच बताओ, इतने सालों से तुम उस घर में काम कर रही हो, वहां कुछ प्राबलम है क्या, ये फोटो में कौन है, ये मेरे पिताजी है, कितना भी पानी डालो, दिवार गिली नहीं होती, कितना भी पियो, गला गिला नहीं होता, अबे बहाण में जा, वाटर भी खतम, क्वाटर भी खतम ढो से लाटर होता भानीं होता है, ये ये कितना भी है, ये में वाट-ोकुवत, क्वाटर भी खते हैं. झाल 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 पाप लगेगा आज है मेरी बाप मांजा मलिका क्या सही है और क्या सही नहीं है आज सब बता दूगा तुछे साब जी नहीं जाने दिखा रही है वैसे भी तू बचेगी नहीं सीधे से मांजा तुछे की तुछे देडे पचाण पचाण देडे पचाण देडे मुषे बचाण रहिए रहिए what the hell are you doing here तो मिल्सान हो यह जानवट अरे क्या हुआ बेटी यह से क्यों आशू बहार रही है क्या हुआ बेटी बताओ मुझे तबियत खराब है डॉक्टर के पास ले चलू क्या बहार जाने से टर लग रहा है पिता जी आपसे अच्छा इंसान या कोई नहीं है आप मेरे लिए बहुत मेहनत करते हैं पिता जी बहर साब लोग अच्छे नहीं हैं पिता जी मैं आपको और मा को छोड़कर कहीं नहीं जाओंगी पिता जी बेटी मैंने अभी तक तुम्हारी आखों में इस तरह से आशू नहीं देखे तुम्हारी आखों में आशू जिसने दिये मैं उसका नाम जानना चाहता हूँ बेटी वो छोटे मालक मेरे इज़त लुटना चाहते थे पर दीदी ने आकर मुझे बचा लिया अब तक मैं छोटे माली के क्यो ही सारी गलतियों को नजर अंदास करता था पर आज उसने मेरी बेटी की जट पर हाथ डाला है मैं उसे छोड़ूँगा नहीं उसे सजा दूँगा तक बेटी तेरे पिता जी नाराज होकर इतने गुस्से में कहा चले गए उस घर में कुछ तो है ऐसा सुना था पर इससे आगे में कुछ नहीं जानती मेरे पिताजी हमें कुछ पैसे दे कर सहाप के काम के लिए दो महीने के लिए बाहर चलेगे ठीक है मलिका इस गाउ में और भी कोई है क्या जो उस बंगली के बारे में जानता हो एक इंसान है, सिर्फ एक ही है वो, जो इस बारे में आपको सब कुछ बता सकता है, चलिए मेरे साथ मलिका रुक जाओ, मंदिर के गर्ब गरे में एक साथ परवेश नहीं किया जा सकता है, एक एक करके आओ एक झाओ बता सकता है, एक का जासी है कल्से जासी है जासी बता सकते है जासी हान ओम त्रशुल धारने नमाह आवाहयामी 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 वहां मौत का तांडो चल रहा है वहां अगर वापस गए तो मौत निश्चिति समझो बंद नमाह आश्टदीप बंद नमाह आप लोग किस कारणवस मेरे पास आए है ये मैं अच्छी तरह से जानता हूँ इसका कोई उपाय तो नहीं है लेकिन फिर भी मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा मेरी सोच अगर सही है तो उस लड़की की जान खत्रे में है ये बात आप लोग भी जान लो उसे कोई भी नहीं बचा सकता तो अब हमें क्या करना होगा स्वामी जी जाओ जाकर अपने प्रेमी को सारी बाते बता दो अब जाओ तुम लोग यहां से रुद्राक्ष जी पिताजी करो जी पिताजी करता हूँ अच्छा अब हम चलते हैं अपना खयाल रखना चलो मलीका हेई डालिंग आ रहा हूँ बस पंदा मेट में बंगलों के अंदर होगा बंगले के अंदर नहीं गाओं के बाहर वाले मंदिर में आना अच्छा काफी फास्ट हो इतनी जल्दी क्या आए शादी करने की तुम ना फालतों के बखवास करना बंद करो चुप चाप मेरी बात ध्यान से सुनो गाओं के बाहर वाले मंदिर में जल्दी पहुंचो चीक है मैं मंदिर के पास आता हूँ ऑटे बाई चंद्रिका मैं अभी अभी डॉक्टर के पास जाकर आया हूं चंद्रिका क्यों क्या हुआ तुम्हें अपने लिए नहीं तुम्हारे लिए गया था डॉक्टर ने एक अच्छा इलाज बताया है आज रात को तुम्हारा इलाज करूंगा क्या इलाज बताया है बता तो दूं तुम बुरा तो नहीं मानोगी? नहीं बताओगे तो जरूर बुरा मानोगी. ओके, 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 मैं तुम्हें नाराज नहीं कर सकता, चंद्रिका. बोलो. हम दोनों के मिलन से, I mean, हमारे ऐसे वाले मिलन से, तुम्हारी ये जो बिमारी है न, वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगी, अगर तुम चाहो तो. ठीक है, शुरू करो. ये तुम कह रही हो, चंद्रिका, मुझे यकिनी नहीं हो रहा, कि तुम इतनी जल्दी मान जाओगी. मेरे पास आओ, पास आओ. घ्ट करो अओ. चंद्रिका, छोड़ोजुआ, चंद्रिका, चंद्रिका, चंद्रिका ,चंद्रिका, चंद्रिका! चंद्रिका,मेर 2015 रुचे धुसार्ग भेज थिए चंद्रिका मैं तुम्हें सु tapping you । तो मुल्णिं दुम्हें ब्से मॉढ़ों ही. मिच़ जो आख दो देधर का मुझेंव रखरी को मुझे ने विल एफ जए तो जए विल्ट रखरी जए वाग जए ए एाँ हुआ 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 है पिता जी आपके कहन उसार पूजा की सारी समगरी त्यार है माने आपको जल्दी घर बुलाया है तुम बाहर जाओ रुद्राक्ष और उनसे कह देना इस वक्त मैं ब्यास था ठेक है पिता जी ठेक है ए परियादर तुम्हें यह मंदिर में चली आई चलो तुम्हें यह आने के लिए मना किया था ना तुम्हें वादा किया था हार दिलाओगे कमरबन दिलाओगे पायल दिलाओगे जुमका दिलाओगे सब जूट बोला था ना मेरी जान जैसे कोई बड़ा जजमान भसेगा तुम्हें उपर से नीचे तक सोने सिलाद दूँगा और खित्ते दिल लगेंगे चिंता क्यों करती हो मेरी जान समय आने पे सब हो जाएगा उस काम के लिए कोई भी टाइम चलेगा और इस काम के लिए वेटिंग पहले अपना वादा पूरा करो अरे नहीं नहीं मैं अपना वादा नहीं भूलाओँ मैं तुम्हें दिलाओंगा ना आओ ना प्यार करें तुम ना पहला अपना वादा पुरा करो, सोना लाने तक मुझे छोना भी नहीं मलिका मलिका अरे साहब जी यहां रंजित आई थी न, वो कहा है हम अभी स्वामी जी से मिलकर ही आ रहे हैं रंजिता ने कहा था वो घर जाएगी स्वामी जी, ये स्वामी जी कौन है आप लोग जिस बंगले में रह रहे हैं उसी घर में आपसे पहले चंदरकांता और रोहित आये थे रोहित ने चंदरकांता को धोखा दे कर उसे जाम से मार दिया इसलिए अब उसकी आत्मा उस बंगले में भटक रही है चंदरकांता जी हाँ हलो, रंजीता, तुम घर मत जाना, मैं स्वामी जी को लेकर आभी आता हूँ हम लोग स्वामी जी के पास ही है ठीक है मैं वहाँ आता हूँ, address बता ओ ॉम त्रिभौन पालिका स्वामी जी वो भूतनी है ये ना जानते हुए रोहित वहाँ पर गया है किसी भी हालत में उसे बचा लिजे स्वामी जी पागल सबसे पहले बचाना तो उस लड़की को ही है उस मुर्ख को नहीं मनुष्य तो गलतियां करता ही है परन्तु जान बुचकर की गई गलती को महापाप कहा जाता है कोई साधारन गलती नहीं उसने बहुत बड़ा पाप किया है जानते हो न बहुत बड़ा महापापी है वो एक अधर्मी इंसान है तुम उसके बीच में कभी मत पढ़ना उसकी सजा उपर वाला तै करें तुम्हें मैंने बहुत बार समझाया पर तुम नहीं सुधरे तुम्हारे जैसे लोगों की कारत प्यार शादे ये शक्त बैमान लगते हैं कोई भी लड़की उसी लड़की को पसंद करती है जो से जिन्दगी भर खुश रख सके कोई कोई भी माँ अपने बेटे को कलेक्टर या फिर कम्प्यूटर इंजिनियर बनाना चाहती है पर वो तुम जैसे बने ये कभी नहीं चाहती पर भी लड़की जीवन साथ ही साथ-साथ चलने के लिए चुनती है साथ ना चलिक तो भी चलेगा पर उसे किसी और के साथ देकर कभी खुश नहीं होती अब तो सुधर जाओ और अपने पापो को बंद कर दो ऐसे जानवर बंद कर और कितनी लड़कियों को बर्बाद करोगी तुम जा कहा रही हो तुम च्छोड़ों करने वाली हो चोड़ों मु तुम अपने आपको विश्व सुन्दरी समस्ती हो तुम्हारे जैसी कई लड़की आई और कई गई छोड़ों मुझे चाद तुमने मुझे धोका दिया कोई बात नहीं मैंने तुम्हारे साथ सिर्फ धोका किया मर जाओ तुम अगले जनम में मेरे पास आना साथ फेरे ले करुम अगले आपर चाना सुबहारे जनम है जनम होका करुम से ऩुम टहारे घाँ है तुम करुम उदुम अगले तुम्हारेएि agencies हुआ हुआ हाओ पांडे मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था आज एक मौत का इंतजार करने वाले को पहली बार देखा है मैंने किसकी मौत हां ये तो आल्रेडी मर चुकी है एक लड़की के लिए दूसरी लड़की को मार डाला क्या तो उसके लिए तुम मुझे मारोगे क्या ऐसा कुछ सोचना भी मत आज तक मैंने तुम्हारे सारी गलतियों पे परदा डाला और तुमने मेरे साथ ऐसा किया थी वो लड़की मेरी बेटी थी जोश में होश मत खो पाड़े तो मैं इतने पैसे दूँगा कि तुम उन्हें देखकर खुशी के मारे पागल हो जाओगे ऐसे सुख की मुझे कोई जरुवत नहीं मैं अपनी खुशी मेहनत से हासिल करता हूँ, भीक से नहीं फिर मुझे तेरे दिये हुए टुकडों की जरुवत नहीं है नसीब बार-बार नहीं खुलता, मौका आया है उससे लपक लो यह तो सच बात है सुभाश पांडे, तुम सोच में पढ़ गए हो, मतलब तुम मेरी बात मान गए बोदे को पैसों से भरा बैक पड़ा है इससे तुम्हारी गरीबी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी बाकी तुम्हारी मरसी सोच लो सौरी डाले, बाई, हैपी जानी साहब, आप चिंता मत करिये समझ लेजिए लाश गाइब इस बैक के साथ मैं भी गाइब और आपका मामला भी गाइब इस तरह से अपनी हवस में उसने उस लड़की को मार दिया और आप वो चंद्रिका के साथ भी उसी लड़की के तरह ब्यवहार करना चाहता है उसकी यह इच्छा कभी पूरी नहीं होगी ओम दुर्गाए नमाहा ओम नमु नमाहा ओम दुर्गाए नमाहा ओम दुर्गाए नमु नमाहा झाल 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 साकिनी डाकिनी नमो नमाहा साकिनी डाकिनी नमो नमाहा साकिनी डाकिनी नमो नमाहा ओम जाकिनी डाकिनी नमो नमाहा ओम साकिनी डाकिनी नमो नमाहा ओम दुरका देब्ब्ब्ब्ब अनुग्रा करो तुमाम ओम दुर्गा देप्पे अनुग्रा करो तुमाम, ओम दुर्गा देप्पे अनुग्रा करो तुमाम, हे भद्रकाली हाई रोहित हाँ, हे हे कैसे हो? I am okay, मैं तो ये देख कर चकेत हूँ, कि इस खूबसूरत लड़की को यह अकेली छोड़ कर सब कहा गए? मुझी अकेला छोड़ कर वो सब जंगल घूमने गए हैं, उन्हें वापस लौटने में शायद दो-तिन घंटे लग जाएंगे चंद्रिका, यह सो ब्यूटिफुल ऐसा लगता है उपर वाले ने बड़ी ही खूबसूरती से बनाया है तुम्हें एक लड़की को एक सही लड़का मिल जाए, इसके हलावा उसे जिन्दगी में और क्या चाहिए? सच में, उस मोहन में तो बिलकुल दिमाग नहीं है उसमें दिमाग नहीं है तो क्या हुआ? पर मुझ में है जाने दो तो ये सुन्दरी मेरी जिन्दगी में आएगी क्या? इसमें इतना सोचना क्या? तुम जैसे चाहो मुझे अपना लो, तुम्हारी मर्जी फिर उस मोहन का क्या होगा? वो मोहन शादी करके जिन्दगी तो मेरे साथ भी दाना चाहता है पर मस्ती रंजीता से उसकी बाद छोड़ो, तुम बताओ, तुम क्या चाहते हो? मैं क्या बताओ, अगर मैंने तुमें पहले प्रपोस किया होता तो अब तक तो हमारे दो-चार बच्चे होते पता नहीं, उस समय इजहार क्यों नहीं कर पाया पर अभी भी, देर कहां हुई है? जरार को, मैं अभी तुम्हारे ले करम चाह ले कराती हो गरम बाते, गरम चीज के साथ होंगी तब ही मज़ा आएगा, प्यार करने का हलो, भाई साब, आपकी जान खत्रे में है ऐसा क्या? और तुम कौन हो? मैं कौन हूँ, ये सब छोड़िये मेरी बात ध्यान से सुनिये, उस बंगले में घूम रही चंद्रकान्ता की आत्मा चंद्रिका के शरीर में समा के आपको मारना चाहती है साथान रहिए ठीक है, होल्ड करना प्लीज सच कहा तुमने? पर अब मैं क्या करूँ? आप मेरा यकीन कीजिए, आपको कुछ नहीं होगा आपको ड़ने की सुरुत नहीं है मैं उस आत्मा को अपने कब्जे में कर लूँगा ये करने के लिए मुझे पंदर मिर्ट लगेगा आप उतनी देर कुछ को संभालिए मैं उसे अपने वश्च में करता हूँ पर आप उससे दूर रहिए वरना आप भस्च में हो जाएंगे मैं आपका भला कर रहा हूँ, आप मेरा भला करना ख्याल रखिए मुझे इसके कीमत देंगे ना ओके ओके, पर मुझे बचा लो प्लीज ओके से जै माहकाली, जै भद्रकाली, जै माहकाली ओम दुर्गाएना माहा जै माहकाली रक्षा करो, रक्षा करो माहा जै ऐसे क्या देख रहे हो, पियो ना सारी पी जाओगे क्या थोड़ी मुझे भी दे दो लो ये तो खत्म हो गई अब हम अपना काम शुरू करते हैं ओम माहा चंड़े न माहा जै माहकाली ओम माहा चंड़े न माहा ओम माहा चंड़े न माहा ओम गंधर्व प्रिया न माहा जै माहकाली शाकनी डाकनी नमो न माहा जै माहकाली जै माहकाली ओम दूर्गाय न म माहा जैब ओम आंघी माहकाली इसान म आध्या चंड़े न मत्रूडे न माहकाली अनुक्रा करो जै महाकाली जै भद्रकाली ओंतुर पुराइनमा जै भद्रकाली जै भद्रकाली ओंतुर पुराइनमा ओंतुर पुराइनमा कौन हो तुम उसने गलती कर दी है उसे छमा कर दो छमा कर दो उसे छमा कर दो जै भद्रकाली जै भद्रकाली जै महाकाली इसी खुबसूरती का मुज़ा नहीं लिया तो मुझसे बड़ा बदनसीब और कोई नहीं होगा चंदरकांता तो चली गई मैं इसके साथ इंजॉय कर लूँगा तो रिलेक्स हो जाओंगा कि कॉ हुए झरीटू कि कि आ इंदूख पावे कि आंदूख पावे ंताताताता हो पावे कर दो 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 कर चंद्रकान्ता इस चंद्रिका को छोड़ कर चली जाओ तुम्हारा दुस्मन अब खतम हो गया है अपने स्वार्थ के लिए तुम दूसरे के प्रेम की बली मच चड़ाओ चली जाओ यहां से चंद्रिका को छोड़ कर चली जाओ चंद्रकांता जी मेरी बात सुनिये आप मेरी चंद्रिका को छोड़ दीजिए प्लीज चंद्रकांता हमें माफ कर दो मैं भी आपकी तरह यहां आकर इसके हवस के शिकार हो गई थी और इन्दा शादी से पहले ऐसी कलती मत करना शादी के पहले तो क्या शादी के बाद भी नहीं करूँगा ठीक है मैं जाती हूँ पर जाने से पहले एक बाद बताना चाहती हूँ प्यार शादी की शिरुवात है उसे हवस का नाम देकर बेईस्द मत करना समझ गए? प्यार दो दिलों का बंधन है उसे अपवित्र मत करना उसका अपमान मत करना अब जहां भी ऐसा अन्याय होगा वहाँ चंद्रकांता अपना अन्याय दिखाएगी जाती हूँ चंद्रिका झाल